नमस्कार दोस्तों, disinvestment policy of the government of India. Disinvestment क्या होता है? Disinvestment के भी बहुत से टाइप्स हैं। एक होता है स्ट्रेटेजिक Disinvestment, एक होता है नॉन स्ट्रेटेजिक Disinvestment. क्या Disinvestment केवल सरकारी कंपनियों का होता है? नहीं, प्राइवेट कंपनियों का भी Disinvestment होता है। इस समय पे Disinvestment इतना News में क्यों है और हमारी सरकार को Disinvestment को लेके इतना क्रिटिसाइज क्यों किया जा रहा है? इंडिया में अगर हमारी जो सरकार है वो Disinvestment प्रमोट करती है तो फायदे क्या-क्या हैं Disinvestment को प्रमोट करने के? शुरुआत में Disinvestment कमीशन बना, फिर डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment बना, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर पूरा का पूरा एक इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट था, डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment, जिसको बाद में डीपम में बदल दिया गया, department of public asset management. तो बेसिकली Disinvestment क्या है, सरकारी एसेट्स को बेच के जो पैसे कमाने वाला कंसेप्ट क्या है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है सरकार के लिए, सरकार की प्रायोरिटी पे इतना ज्यादा क्यों है, इन सब बातों को हम लोग बहुत डिटेल में इस वीडियो में खंगालेंगे। अगर आप बात करो 2021-22 के बजट की, तो कहीं ना कहीं सरकार बहुत सारे फैसेट से रेवेन्यू को लाने की कोशिश कर रही है। तो टैक्स रेवेन्यू लाने की तो कोशिश हो ही रही है, नॉन टैक्स रेवेन्यू लाने की कोशिश हो रही है। और नॉन टैक्स रेवेन्यू में जो सबसे मेन रोल प्ले करने वाला है वो कहीं ना कहीं है आपका Disinvestment. सरकार का टारगेट है कि जो सरकारी कंपनीज है उनका Disinvestment करके हम लोग लगभग एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ यानी 1.75 लाख करोड़ पालेंगे। इसमें सरकार ने क्या-क्या सोचा है, तो एयर इंडिया जैसे organisations, Bharat petroleum corporation limited जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को यहाँ पे बेचा जाएगा, इनका स्ट्रेटेजिक सेल होगा। स्ट्रेटेजिक सेल मतलब इनके 50% से ज्यादा स्टेक्स प्राइवेट सेक्टर को बेच दिए जाएंगे, सरकारी ओनरशिप 50% से कम रह जाएगी। फिर यहाँ पे कुछ और प्लान्स है, जैसे कि सरकार लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग निकालेगा, इसकी लिस्टिंग करेगा प्राइमरी मार्केट में, मतलब इसके स्टॉक्स को मार्केट में रिलीज करेगा। फिर आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जाकर लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के स्टेक्स खरीद सकते हो, जिस प्रकार से आप बाकी कंपनी के स्टेक्स खरीदते हो। समझ गया बात? फिर ये जो नई स्ट्रेटेजिक Disinvestment policy सरकार लेके आई है, इसमें दो पब्लिक सेक्टर बैंक्स को और एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी को भी डिसइन्वेस्ट करने की बात की जा रही है या फिर प्राइवेटाइज करने की बात की जा रही है। Disinvestment एक बहुत ब्रॉड वर्ड है। इस Disinvestment के अंदर माइनर स्टेक बेचना, मेजर स्टेक बेचना और पूरा का पूरा बेच देना, ये सब आता है। फिर देखिए, जो आत्मनिर्भर भारत पैकेज है सरकार का, आत्मनिर्भर भारत मतलब कि हम लोग आपस में अपने आप पे आत्मनिर्भर रहेंगे, हम अपनी डोमेस्टिक कैपेबिलिटीज को यहाँ पे आगे लेके आएंगे। अभी इसके चलते सरकार ये बोल रही है कि चार सेक्टर्स को छोड़ दिया जाए। इन चार सेक्टर्स को स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स माना जाएगा, जिसमें एटॉमिक एनर्जी, स्पेस और डिफेंस है, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन है, पावर, पेट्रोलियम, कोल और अदर मिनरल्स है, बैंकिंग, इंश्योरेंस और फाइनेंशियल सर्विसेज। तो ये जो चार स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स हैं, यहाँ पे जो सरकार की प्रेजेंस होगी ना, वो बेयर मिनिमम प्रेजेंस होगी, ठीक है ना। तो सरकार इन चार स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में प्रेजेंट होगी, बट बेयर मिनिमम प्रेजेंट होगी। और जितने भी नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स हैं, यानी वो सेक्टर्स जो इन चार हेड से बाहर आ गए, उनमें से सरकार कोशिश करेगी कि पूरी तरीके से बाहर निकल जाए।
तो ये है सरकार की पॉलिसी। इनफैक्ट ये जो चार स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स है, यहाँ पे भी सरकार बेयर मिनिमम प्रेजेंस रखेगी। बेयर मिनिमम प्रेजेंस कैसे रखेगी? ये सरकार एक्चुअली में शुरू भी कर चुकी है। अगर आप देखो तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का मर्जर हो गया पंजाब नेशनल बैंक से। मतलब सरकार कुछ बहुत बड़ी बड़ी बैंक बनाना चाहती है और उन बड़ी बड़ी बैंक्स के ऊपर किसका कंट्रोल रहेगा? सरकार का कंट्रोल रहेगा। तो बेसिकली अगर आप इस डिसइन्वेस्टमेंट को एज अ प्रोसेस की तरह समझने की कोशिश करें तो ये एक ऐसा एक्शन है किसी ऑर्गेनाइजेशन का, ये ऑर्गेनाइजेशन प्राइवेट भी हो सकता है, गवर्नमेंट भी हो सकता है, जो कि अपने किसी एसेट को लिक्विडेट कर रहा हो या बेच रहा हो। लिक्विडेशन नॉर्मली कब होता है? जब कोई एसेट बैंकरप्ट हो चुका हो। तो आप अपने एसेट को लिक्विडेट कर रहे हो या बेच रहे हो, मतलब आप उसको एसेट्स को डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, तो हो सकता है कि कुछ ना कुछ पैसा आपको वहां पे मिलेगा। कभी-कभी जब एसेट और जो आपका एसेट होता है उसको बेचने या लिक्विडेट करने के अलावा कभी-कभी कैपिटल एक्सपेंडिचर के रिडक्शन के लिए भी आपका डिसइन्वेस्टमेंट किया जाता है। यानी कि मान लीजिए कोई बहुत बड़ा बिजनेस हाउस है और उसका एक छोटा सा जो कंपनी है वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पा रहा है और उसमें सरकार, उसमें उस कंपनी का खर्चा बहुत हो रहा है, तो उस खर्चे को कम करने के लिए वहां पे खर्चा कम करके किसी और जगह खर्चा लगाया जा सकता है, रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज किया जा सकता है। तो रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज भी एक प्रकार का डिसइन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये कहीं ना कहीं उस कंपनी को मदद करेगा। कुल मिला के डिसइन्वेस्टमेंट का मोटिव क्या होता है? मोटिव होता है optimization of resources to deliver maximum returns. एक कॉमर्शियल कंपनी प्रॉफिट के लिए काम करती है और प्रॉफिट के लिए अगर कुछ एसेट्स रिटर्न नहीं दे रहे हैं तो उनको बेच देना ठीक है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, दोस्तों ऑलमोस्ट पांच मिनट बीतने के बाद मैं आपसे लाइक और शेयर का बटन दबाने को बोल रहा हूं, तो अब तक जो लोग हैं प्लीज लाइक और शेयर का बटन जरूर दबाइए। ज्वाइन करके आप मेरी हेल्प भी कर सकते हैं। बहुत सारी इंफॉर्मेशनल वीडियोस यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके चेक कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। समझ गए भाई? अब जब डिसइन्वेस्टमेंट सरकारी कंपनियों का होता है तो कभी-कभी डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिटिकल वजहों से भी होता है। पॉलिटिकल वजह ज्यादातर क्या होती है कि भाई लोगों के लिए बढ़िया बढ़िया स्कीम्स चलानी है, लोगों को बढ़िया बढ़िया आप कह सकते हो कि फ्री में पैसा बांटना है, फ्री में स्कीमें बांटनी है, एम्प्लॉयमेंट देना है, तो ऐसे केसेस में सब्सिडीज देनी है, ऐसे केसेस में पैसा चाहिए, तो सरकारी कंपनियों का डिसइन्वेस्टमेंट करके पैसा कमाया जा सकता है। तो भाई अगर आप स्टेक बेच रहे हो, कोई हिस्सा बेच रहे हो किसी कंपनी का, चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, आप उसे बोलोगे डिसइन्वेस्टमेंट। इसमें एक चीज होती है स्ट्रेटेजिक Disinvestment. अब ये स्ट्रेटेजिक Disinvestment क्या होता है? स्ट्रेटेजिक Disinvestment में transfer of the ownership and control of a public sector entity to some other entity, यानी कि आपने पूरी की पूरी ओनरशिप ही ट्रांसफर कर दी, पूरा का पूरा कंट्रोल ही ट्रांसफर कर दिया। समझिए बात को, अगर आप मान लीजिए किसी एक कंपनी के 50 परसेंट से ज्यादा शेयर्स प्राइवेट कंपनी को बेच दे रहे हैं, एसबीआई के एसबीआई के 50 परसेंट से ज्यादा स्टेक सरकार के पास है, सरकार मान लीजिए एसबीआई के 45 परसेंट स्टेक्स अपने पास रखती है और 55 परसेंट ओनरशिप एसबीआई में प्राइवेट इन्वेस्टर्स की हो जाती है, तो क्या फिर एसबीआई एक सरकारी बैंक रहेगा? नहीं रहेगा, वो एक प्राइवेट बैंक बन जाएगा, क्योंकि सरकार की स्टेक होल्डरशिप 50 परसेंट से नीचे आ गई है। तो बेसिकली स्ट्रेटेजिक Disinvestment का यही मतलब है कि आप स्ट्रेटेजिक सेल कर रहे हो। स्ट्रेटेजिक सेल मतलब सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज में सरकार की ओनरशिप 50 परसेंट से कम आ गई है, और जब सरकार की ओनरशिप 50 परसेंट से कम आ गई तो सरकार के हाथ से उसका मैनेजमेंट कंट्रोल भी चला जाएगा, क्योंकि मैनेजमेंट कंट्रोल उसके हाथ में होगा जिसके पास 50 परसेंट से ज्यादा की ओनरशिप है। अब आ जाते हैं हम लोग पॉलिसी ऑफ स्ट्रेटेजिक Disinvestment पे। देखिए जो policy of strategic disinvestment announce हुई है इस साल के बजट में, और यूपीएससी मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ पे गवर्नमेंट का एम क्या है कि भाई जो डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसीड्स आ रहे हैं उससे अलग-अलग सोशल सेक्टर की स्कीम, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स की स्कीमों को चलाया जाएगा। और कहीं ना कहीं जब आप डिसइन्वेस्टमेंट करोगे तो जिस कंपनी का डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है वहां पे प्राइवेट ओनरशिप बढ़ रही है, तो जब प्राइवेट ओनरशिप बढ़ेगी तो प्राइवेट कैपिटल आएगा, प्राइवेट टेक्नोलॉजी आएगी, मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस अच्छी होंगी, और इन गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में जितनी ज्यादा प्राइवेट ओनरशिप आएगी उतना ही जो इनके काम करने का तरीका है ना वो सुधरेगा। Union minister of finance and corporate affairs ने बजट 2021-22 को पेश करते वक्त ये पॉलिसी ऑन स्ट्रेटेजिक Disinvestment को सामने रखा। यहां पे इस पॉलिसी ऑफ स्ट्रेटेजिक Disinvestment में एक बहुत ऑर्गेनाइज्ड वे आने वाले समय में स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स और नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में किस प्रकार से कंपनियों को डिसइन्वेस्टमेंट किया जाएगा, इसकी पूरी की पूरी एक टाइमलाइन धीरे-धीरे आने वाले समय में निर्धारित करी जाएगी। तो स्ट्रेटेजिक Disinvestment पे भी यहाँ पे काफी फोकस दिया जा रहा है, और ये स्ट्रेटेजिक Disinvestment और disinvestment central public sector enterprise, public sector banks, public sector insurance company सब में होगा। तो I hope disinvestment और स्ट्रेटेजिक Disinvestment के बीच के आपको फर्क को आप समझ चुके हो। जब 50 परसेंट से ज्यादा ओनरशिप प्राइवेट हाथों में चले जाए तो वो स्ट्रेटेजिक Disinvestment बन जाता है। और सरकार कोशिश करेगी कि नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर से तो पूरी तरीके से बाहर निकल जाए अंडर आत्मनिर्भर भारत पैकेज, और बेयर मिनिमम प्रेजेंस हो चार ब्रॉड सेक्टर्स में। वो चार ब्रॉड सेक्टर्स कौन से हैं वो मैंने आपको पहले ही दिखाए हैं, ये हैं वो चार ब्रॉड सेक्टर्स। हो सके तो इन चार ब्रॉड सेक्टर्स को अपने दिमाग में रखिए, किसी एग्जाम में कोट कर देंगे तो एक्स्ट्रा नंबर आपको मिल सकते हैं। अब हम देखते हैं history of disinvestment in India. पिछले सालों में जब से डिसइन्वेस्टमेंट शुरू हुआ है किस तरीके से डिसइन्वेस्टमेंट चला। देखिए सबसे पहले बना था डिसइन्वेस्टमेंट कांग्रेस की सरकार के समय पे डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन। बहुत दिन तक डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन ने इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री के अंदर काम किया और उसके बाद डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन को हटा दिया गया और डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment बनाया गया। डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment को एक अलग मिनिस्ट्री बनाया गया। बाद में इस डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर एक इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट की तरह रखा गया और बाद में इसको डीपम में कन्वर्ट कर दिया गया, department of public asset management.
अगर देखा जाए अलग अलग कंपनीज का डिसइन्वेस्टमेंट करके कितना कितना पैसा कमाया है सरकार ने, तो 1999 से लेकर 2004 तक सरकार को मिले 24,620 करोड़ रुपए डिसइन्वेस्टमेंट करके। इसमें जिन कंपनीज को बेचा गया वो यहाँ पे आपको नजर आ रही हैं, आईपीसीएल, वीएसएनएल, मारुति उद्योग, हिंदुस्तान जिंक, सीएमसी, इस प्रकार की कंपनीज को प्राइवेट कंपनी को बेचा गया। ये सरकारी कंपनीज थी पहले। 2004 से लेकर 2009 में, 2004 से 2009 में 8,516 करोड़, 8,516 करोड़ रुपीस मिले सरकार को। यहाँ पे एनटीपीसी के 5.3% स्टेक्स को डाइवेस्ट करके दो हज़ार छह सौ चौरासी करोड़, पावर ग्रिड के कुछ स्टेक्स को बेचा गया, आरईसी को बेचा गया। फिर आगे बात करें 2009 से लेकर 2014 तक डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू सरकार को मिले एक लाख पांच हजार पांच सौ उनतीस crore, one lakh five thousand crore rupees. यहां पे जो डिसइन्वेस्टमेंट हुआ है वो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स के थ्रू हुआ। नए प्रकार के मॉडर्न डिसइन्वेस्टमेंट मेथोडोलॉजी यहाँ पे लाई जा रही है। कोल इंडिया का आईपीओ निकाला गया जिसके थ्रू कोल इंडिया के 10% शेयर्स को बेचा गया 2010 में, जिससे 15,000 करोड़ रुपए लाए गए। ठीक है भाई। फिर 2014 से लेकर 2019 में सरकार को मिले two lakh eighty thousand four hundred and ninety crore rupees. यहाँ पे एचपीसीएल को, ओएनजीसी को बेचा गया। सोचिए एक सरकारी कंपनी सरकारी कंपनी को खरीद रही है, मतलब सरकारी एसेट्स को इधर उधर करके सरकार पैसा बना रही है। तो भाई इससे सरकार को मिले 36,900 करोड़ रुपीस। ठीक है, फिर भारत 22 ईटीएफ के थ्रू सरकार ने 14,500 करोड़ रुपीस निकाले। तो इस प्रकार के आप कह सकते हो डिसइन्वेस्टमेंट के चलते अलग-अलग टाइम पीरियड में सरकार के पास कितना पैसा आ रहा है ये आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। और अब तो सरकार बहुत ही जबरदस्त टारगेट्स बना रही है, जैसा कि इस फाइनेंशियल ईयर में 2021-22 में सरकार ने टारगेट बनाया कि 1,75,000 करोड़ लेके आएंगे डिसइन्वेस्टमेंट से। इससे पहले वाला जो फाइनेंशियल ईयर था 2019-20, सॉरी 2020-21, 2020-21 में सरकार ने टारगेट बनाया था कि भाई हम लोग डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे 2,10,000 करोड़ का, हालांकि केवल 17,000 करोड़ रुपए ही आए। अभी उसके बाद आ रहा हूं थोड़ी देर में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अभी के लिए जो डिपार्टमेंट ऑफ Disinvestment है उसको बदल दिया गया है department of investment and public asset management, DIPAM. Department of investment and public asset management है अभी के लिए ये डिपार्टमेंट, ये एक इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। इसका क्या काम है? ये देखता है all matters relating to management of central government investments in equity including disinvestment of equity in central public sector enterprising. यानी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजिंग की इक्विटी किस हिसाब से निकाली जाएगी, कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट्स करी जाएंगी, ये सब कौन देखेगा? Department of investment and public asset management देखेगा। इसके चार मेजर एरियाज ऑफ वर्क हैं। पहला है स्ट्रेटेजिक Disinvestment, दूसरा है माइनॉरिटी, माइनॉरिटी स्टेक सेल्स, तीसरा है एसेट मोनेटाइजेशन और चौथा है कैपिटल रिस्ट्रक्चरिंग। फिर आगे बात की जाए Disinvestment की मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है। पहला ऑब्जेक्टिव तो ये है Financial burden on the exchequer को कम करना। भाई सरकार के पास पैसे आए, एक्सचेकर के पास अगर और पैसा आएगा तो ऑब्वियसली बात है उसका फाइनेंशियल बर्डन कम होगा, सरकारी कंपनीज बेच के पैसा लाया जा सकता है। फिर पब्लिक फाइनेंसेस को इंप्रूव किया जा सकता है। तो भैया जो लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस हैं उनको बेच के सरकार अपने लॉसेस को कम कर सकता है, तो पब्लिक फाइनेंसेस इंक्रीज होंगे। प्राइवेट ओनरशिप आएगी तो प्राइवेट ओनरशिप के साथ साथ प्राइवेट कैपिटल आएगा, प्राइवेट मैनेजमेंट आएगा, एफिशिएंट कॉर्पोरेट प्रैक्टिसेस आएंगी तो उससे चीजें अच्छी होंगी। ग्रोथ की ग्रोथ बढ़ेगी, ठीक है, फंडिंग ग्रोथ, जो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट आएगा, जब प्राइवेट ओनरशिप बढ़ेगी तो ये प्राइवेट ओनरशिप अपने साथ पैसा भी लेके आएगी जिससे कंपनीज बढ़ेंगी। डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स के लिए पैसा आएगा सरकार के पास, और प्राइवेट सेक्टर आने से कंपटीशन बढ़ेगा मार्केट में। अब यहाँ पे डिसइन्वेस्टमेंट और प्राइवेटाइजेशन कैसे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। देखिए प्राइवेटाइजेशन की जब बात होती है तो प्राइवेटाइजेशन बहुत प्रकार का होता है। मान लीजिए अगर आप मेजॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट की बात करो तो ये भी एक प्रकार का प्राइवेटाइजेशन है, कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन करो ये भी एक प्रकार का प्राइवेटाइजेशन। अब एक कंपनी है, मान लीजिए steel authority of India limited है, steel authority of India limited के मान लीजिए 60% जो स्टेक्स हैं वो सरकार ने प्राइवेट सेक्टर को बेच दिए, तो क्या हो जाएगा, ये स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट हो जाएगा। आप कह सकते हो यहाँ प्राइवेटाइजेशन हुआ, मेजॉरिटी प्राइवेटाइजेशन हुआ, लेकिन अभी भी 40% स्टेक्स सरकार के पास है। कल की डेट में मान लीजिए steel authority of India limited को 100% बेच दिया सरकार ने, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन। तो डिसइन्वेस्टमेंट और प्राइवेटाइजेशन आप कह सकते हो कि ये वर्ड्स दोनों आपस में बहुत सेम है, लेकिन कौन से लेवल का डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है ये डिसाइड करेगा कि प्राइवेटाइजेशन कितना हुआ। तो भाई प्राइवेटाइजेशन मतलब क्या है, अगर सरकारी ओनरशिप 50% से ज्यादा है तो भाई देखिए प्राइवेटाइजेशन नहीं हुआ है, ठीक है। अगर सरकारी ओनरशिप 50% से कम चली गई तो प्राइवेटाइजेशन हो गया है, पूरी की पूरी 100% गवर्नमेंट ओनरशिप चली गई तो कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन हो गया, ठीक है ना। तो डिसइन्वेस्टमेंट और प्राइवेटाइजेशन के बीच की जो लाइन है वो काफी ब्लर्ड है, आप समझिएगा इसको ध्यान से। उसके बाद अगर बात की जाए बेनिफिट्स फॉर सरकार, जैसा कि मैंने आपको बताया सरकार के बहुत मेजर टारगेट्स हैं। तो जो 2020-21 का फिस्कल अभी के लिए चल रहा है, इसमें सरकार ने टारगेट बनाया था कि 2.10 लाख करोड़ रुपए जुटाएंगे सरकारी कंपनियों को बेच के, जिसमें से 1,20,000 crore central public sector enterprises के स्टेक सेल के थ्रू आएंगे और 90,000 करोड़ लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन और आईडीबीआई की स्टेक सेल के थ्रू आएंगे। लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का आईपीओ करने की बात हुई थी बट आईपीओ हो नहीं पाया। अब वो आईपीओ इस साल किया जाएगा 2021-22 में। तो जो 2,10,000 करोड़ का टारगेट बनाया गया था 2021 में, उसमें से पैसा कितना आया, 17,957 करोड़, ठीक है। अब टारगेट बनाया गया 1,75,000 करोड़ का, देखते हैं 1,75,000 करोड़ का टारगेट पूरा हो पाता है कि नहीं हो पाता है। बट एक चीज तो तय है कि disinvestment can be helpful in long term growth of the country, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। पीएसयू ओनरशिप में अगर प्राइवेट सेक्टर आता है तो कहीं ना कहीं प्राइवेट एफिशिएंट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस भी आएंगी। लेकिन यहां पे अब बात यह बोली जा रही है कि एक्सेसिव प्राइवेटाइजेशन सही नहीं है। इंडिया में किसी भी प्रकार का एंटी ट्रस्ट लॉ नहीं है, यूएस में एंटी ट्रस्ट लॉ है। रिसेंटली आपने सुना होगा कि यूएस में फेसबुक के अगेंस्ट एंटी ट्रस्ट इन्वेस्टिगेशन शुरू हुए। ऐसा बोला गया यूएस के लॉ मेकर्स के द्वारा कि जो फेसबुक है ये मार्केट को मोनोपोलाइज करने की कोशिश कर रहा है। अभी कुछ इस प्रकार का काम इंडिया में एक ऑर्गेनाइजेशन करता है जिसका नाम है monopolistic and restrictive trade practices commission, MRTPC। But जितना इंडिया में एमआरटीपीसी स्ट्रांग है उससे ज्यादा एंटी ट्रस्ट लॉ स्ट्रांग है यूएस में। तो ये जो यूएस का एंटी ट्रस्ट लॉ है ये फेसबुक जैसी कंट्रीज को भी कंट्रोल में रखता है। इंडिया में यही बोला जा रहा है कि एक लिमिट से ज्यादा अगर आप पब्लिक एंटरप्राइजेस को प्राइवेटाइज करोगे तो कल की डेट में तो हर जगह प्राइवेट मोनोपोली आ जाएगी, फिर इस प्राइवेट मोनोपोली को कंट्रोल कौन करेगा? क्या सरकारी मैनेजमेंट इस प्राइवेट मोनोपोली को रोक सकता है? सबसे पहली बात तो ये है। और दूसरी बात, पब्लिक सेंटर एंटरप्राइजेस को प्राइवेटाइज करने की क्या जरूरत है? अरे आप सरकारी कंपनियों में भी तो प्रोफेशनल मैनेजमेंट आ सकते हो, आपको सरकारी कंपनी बेचने की क्या जरूरत है? आप सरकारी कंपनी के अंदर लायक प्राइवेट डायरेक्टर्स बैठाइए, वो डायरेक्टर्स जो कि प्राइवेट कंपनी को प्रॉफिटेबल बनाते हैं उनको सरकारी कंपनियों के बोर्ड में बैठाइए, उनको ज्यादा ऑटोनॉमी दीजिए, ज्यादा ताकत दीजिए, कल की डेट में वो भी पैसा कमा के दे सकते हैं। तो अगर एक सरकारी कंपनी को चलाना है तो जरूरी नहीं कि उसको प्राइवेटाइज किया जाए। आप चाइना का एग्जाम्पल देख लीजिए, चाइना की स्टेट ओन्ड फर्म्स बहुत जबरदस्त तरीके से काम करती हैं। तो ये बोल देना कि प्राइवेटाइज करना एक रामबाण है जिससे सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ये सही नहीं है। और अगर आप एक लिमिट से ज्यादा प्राइवेटाइजेशन करते हो तो जो बहुत ही ताकतवर प्राइवेट प्लेयर्स होंगे ना, वो बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाएंगे। देखिए मोनोपोली हो जाएगी किसकी? कुछ प्राइवेट प्लेयर्स की। और मोनोपोली किसी भी मार्केट में अच्छी नहीं है, मोनोपोली कंपटीशन को मार देती है। ठीक है भाई, तो अगर आप एक लिमिट से ज्यादा प्राइवेटाइजेशन करते हो, Disinvestment करते हो, तो फ्यू प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पे डोमिनेंट हो जाएंगे। जब ये फ्यू प्राइवेट प्लेयर्स डोमिनेंट हो जाएंगे तो अपने मन के हिसाब से ये वर्कर्स को निकालेंगे, कंज्यूमर्स के पास भी जो प्रोडक्ट्स के ऑप्शन है वो थोड़े कम हो सकते हैं, लेबर प्रोटेक्शन लॉस का वॉयलेशन होगा चूंकि लेबर को कभी भी उठा के बाहर कर दिया जाएगा, हालांकि लेबर की एफिशिएंसी भी बढ़ेगी। सरकारी एम्प्लॉयज के अगेंस्ट हमेशा इल्जाम लगाया जाता है कि ठीक से काम नहीं करते हैं। ठीक है भाई, अब इसके दो फैसेट्स हैं, बहुत सारे सरकारी एम्प्लॉयज काम भी करते हैं। अब ये तो आप बोल नहीं सकते, अभी बैंक में चले जाओ आप एसबीआई में, इतना प्रेशर होता है, वो भी सरकारी एम्प्लॉयज है बट काम तो करते ही है ना। तो दो फैसेट्स हैं, पहले तो एक लोग हैं जो कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर, ये प्राइवेट सरकारी कंपनी वाले काम नहीं करते तो प्राइवेटाइज कर दोगे तो काम करने लगेंगे। दूसरा फैसेट ये है कि भाई अगर आप प्राइवेटाइज कर दोगे तो नौकरियां जाने लगेंगी, नौकरियां जाने लगेंगी तो कहीं ना कहीं लेबर प्रोटेक्शन लॉस का वायलेशन होगा, वेल्थ इनइक्वालिटी बढ़ेगी। तो अब इस फैसेट्स में एक बैलेंस बनाने की जरूरत है। Disinvestment करिए बट लिमिटेड Disinvestment करिए। फिर आपको एक बात यह बता दूं, कि देखिए, पहले सरकारों ने बहुत से loss making public sector enterprises, private sector enterprises खरीदा था। पहले बहुत सी ऐसी कंपनियां थी जो घाटे में थी, प्राइवेट कंपनियां थी, बहुत सारे लोग उसमें काम करते थे, तो उन सब लोगों की नौकरियां ना चले जाए, सरकार ने उन कंपनियों को खरीद लिया, तो वो लोग पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉइज बन गए। अब अगर इन लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस को आप बेचोगे तो ये सारे के सारे लोग जॉबलेस हो जाएंगे। उसके साथ एक बात और है, भले ही एक पीएसयू लॉस मेकिंग हो सकता है, बट लॉस मेकिंग पीएसयूज भी हमारे देश के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में एक रोल प्ले कर रहे हैं। सरकार का सीधा सीधा ये बोलना है, हम डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे और प्राइवेट ओनरशिप लाएंगे, और प्राइवेट ओनरशिप से किसी को भी डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्राइवेट ओनरशिप में एफिशिएंट प्रैक्टिसेस लाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा एमआरटीपीसी कमीशन। तो इकोनॉमिक पावर हम दूसरे लोगों के हाथ में नहीं जाने देंगे, जबकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर प्राइवेटाइजेशन होगा तो जो कॉर्पोरेट्स हैं वो स्ट्रांग होंगे ही होंगे। तो यह बातें यहां बताई जा रही, सरकार बहुत हद तक डिसइन्वेस्टमेंट करने पे बिल्कुल तैयार है, वो अपना माइंड मेकअप कर चुकी है। अब किस हद तक वो डिसइन्वेस्टमेंट कर पाएगी ये आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। So thank you for watching this video friends. Video पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में और मेरे चैनल के बारे में बताएं। Good.